बाई को आज हमारे विशेश तोर पे जहारखंड से हमारे बहुत सारे साथी आये हैं विबिन विबिन संगठन से हमारे पाटी और संगठन के सभी पतादिकारी और निसात बंदू आये हैं जहारखंड से और हम लोगों ने आज विश्थार से हम लोग चर्चा कर रहे हैं और सबी को पता है कि बिहार से हम लोग उत्तरपरदेश में पार्टी लाँच करके आज उत्तरपरदेश में चुनाब लग रहे हैं 165 शिट से अधिक चुनाब वहाँ पे लड़ रहे हैं अभ मुझे पूरा भरोसा है कि उत्तरपरदेश में 2024 की तैयारी करने के लिए जारखंड से आज हमारे साथी जो यहां पर उपस्तित हुए हैं और उसके विशार करके और पार्टी लॉंच करके मजगुती से 2024 की तैयारी हम लोग करेंगे यही बुक अजंडा है और इसके लिए आज हम लोगों ने यहां पर बैठा कर रहे हैं औ तैयारी करके और जारखंड में मजगुती से लॉंच करेंगे ताकि हर एक घरगां तक पहुंच जाए कि ब्याइबी पार्टी और एक-एक बूत पर संगठन पार्टी काम करें उसके लिए हम लोग आज बैठके हम बिश्मर्च कर रहे हैं कि आप बार बार कह रहे हैं कि आपको बार बार कर रहे हैं कि वह लोग आपस में बढ़वारा करके और शीट पर चुनाब लड़ने का निर्ने ले लिया है तो मेरा तो सुबकामरा उनके साथ है कि वो लड़े और जीते और बियाइपी पार्टी भी मजगूती से 24 बिधान परिसेदा का सीट जो है वहाँ पर मजगूती से अपने दम पर अकेले चुनाब लड़ेगे इसके लिए हम लोग बहुत जल्दी गोशना करेंगे कंडिडेट का तो इसके लिए तैयारी हम लोग करेंगे हम एक मला निसाद का बेटा हैं संघर्ष करना सीखे हैं और संघर्ष करते करते इस जगह तक पहुँचे हैं और लोग हमें इग्नोर करते हैं लोग को लगता है कि निसाद का भोट है उनका जागीर है कि वो हमें रखे या हिसेदारी दे या ना दे उसका भोट उनको मिल ज तो खैर वो गलत फैमी का सिकार हो चुके हैं और वो लोग अपने आकरे मुझे लगता कि वो बड़ी पार्टी है गटबंदन तो तब होता जब वो अपने आपको कमजोर समझते हैं 2020 में कमजोर समझ रहे हैं थे तो बुला के गटबंदन किये हम इमिलेशन तो देने के लिए रहे नहीं थे कि हम आपके साथ आना चाहते हम तो अकेले लड़ना चाह रहे थे लेकिन उन्होंने उनको अहसास हुआ कि मैं कमजोर हूं तो साथ लिए आज उनको लगता है कि हम अकेले लड़के जीत सकते हैं तो उनको सुबकामना है कि लड़े जीते हम तो कल भी और हम तो राजा हरिशन्द के जैसे कल भी मंदार थे, आज भी मंदार हैं और आगे भी रहना चाहेंगे, इससे पहले भी कितने लोग क्या नहीं ओफर किया कि हमारे साथ आईए, डिपिसीम बनिये, सबको मंतरी बनाए, लेकिन हम अपना एक मला का बेटा जुबान का पक्का और इमांदारी के साथ मानिय मुक्मनतरी स्री नितिस्कमार जी के नितरुत में बिहार में हम सरकार चला रहे थे, आज भी चला रहे और आगे का मुझे बोसिस करता हो कि चला है, लेकिन लोग इसी तरीके से बेज़त करते रहेगा, तो मुझे लगता कि हमें अपना भी एक हमार जी के साथ हैं, हमारी सरकार चल रहे हैं सब को पहले कि पहले भरो lift को निकाल दियें। पर देता था तो मुझे लगता कि यहां पे भी कोई हिटलर नहीं है और कोई हिटलर को सुनने वाला नहीं है तो उनको जो उचित लगा उन्होंने निरने लिया है हम अपनी निरने निशित तोर पर लड़ाए लड़ेंगे मुकमत्री नितिश्कुमार जी के साथ हैं और आग करेंगे किसके साथ रहेंगे ये मुझे आज नहीं पता है क्योंकि उन्होंने तो निकल दिया है वो रखेंगे नहीं रखेंगे वो उनके उपर है अभी हमें 2024 में सोचना है कि हमें क्या करना है तो हम अपनी तैयारी कर रहे हैं और हमारी पार्टी का एक ही मांग है एक ही ल लड़ रहे हैं आज इसके लिए उत्तर पर्देश में चुनाब लड़ रहे हैं आज आपके साथ जेडियू भी उत्तर पर्देश में अकेले चुनाब लड़ रहा है वियाईपी पार्टी लड़ रहा है चुनाब तो आपको किस बात का समस्या है और आप क्यों चाहेंगे को के लोगों को आरक्षन लागउ कर दिया तो क्या कर दिए नाीज दिया I am आपको लगता है कि गरीब है तो आपने दिया इस देश के और राज के खजाना पे सबसे पहला अधिकार गरीब का होना चाहिए और आप जो किया मैंने मुझे लगता है कि आपने सही किया लेकिन निसाद मच्वारा का बेटा भी तो देश में गरीब है उनके लिए भी हत आपको बिवस्ता आपी को करना है तो मैं तो आज तक आपने बंद कमरा में 2014 में 2019 में आपने हमेशा कहा कि निसाद को आरक्षन करेंगे लेकिन इतना साल बितने के बाद भी आरक्षन नहीं कर रहें तो मेरे पास एक ही विकल्प है कि इस देश में हम अपनी वजूद को काय करें अपनी लड़ाई लड़े और मुझे लगता है कि जिस तरीके से मल्ला का बेटा बिहार में सरकार बनाया आने वाले समय में देश का परधान मंत्री भी निसाद का मल्ला का बेटा आने वाले समय में बनाएगा वो ताकत हम लोग बनाएंगे आज बनाना जब सरकार बन सपलाइब प्रणाइब नियुक्ता है एमें प्रणाइब गए व्य। मुंबई जैसे सहर में भी अगरे अपनी समराज को कायम कर लिया और बिहार में छे साल में निशाद के लिए 75 साल में जो प्लेटफॉर्म तयार नहीं हुआ था वो हमने पिछले 6 साल में तयार कर दिया तो मुझे पूरा भरोसा है कि यूपी बिहार का जारखन का निशाद र रक्षा उसरोज लागो होगा उसकी लिए लड़ाय लड़ते रहेंगे लोग तो बहुत कुछ सोचते हैं कि मुके सानी को मिटी में मिला देंगे तो भाई आप सोचिए आपको जो करना वो कीजिए लेकिन मुके सानी जब तक जिंदा रहेगा तब तक अपने समाज के परे तो मैं तयार हूँ ने ने यह इस चीज को वहसा नहीं लिजिए इस चीज को ऐसे लिजिए कि देखे गठवंदन तो तब होता है जब आप अपने आपको कमजोर महसूस करते हैं कि हम कमजोर है तो इससे गठवंदन कर लेते हैं तो अभी उन लोगों को लगता है कि हम मजगुत हैं तो फिकर किसलिए करते हैं मुकेशनी का यहां पर भी आप माल लिए कि हम मजगुत हैं और दोनों पाटी में सीट बटबारा करके लड़ाय लग रहे हैं तो फिर आपने सहयोगी को भरोसे में लेने की बात क्यूं कर रहे हैं आप सीधा बहुत क्यों नहीं दि किया था कोई बेक्ति महरवानी नहीं किया था यह मेरा अधिकार था मुझे ठीक है पुरा कर दिया आगे ना करें उनको जो लगता है मेरा जो गटवंदन हुआ था आप सब के समक्ष में और उसका गवा आप ही लोग हैं और दूसरा कोई नहीं है बिहार को जनता को समय पराना और 172 देना उस ने दिया को şekilde महरवानी कर था मैंने किया था अगर 17 emissions वह में रहें तो पूरा करेंगे नहीं अगर तो ना करें बहुत का हैं अगर उसका परवा करतें तो उत्तर परतिस में लडवे करतें तो हम तो हमस्माज समाज के साथ हैं मजगूती से हैं और आगे भी रहेंगे जिसको जो अपना करना वो करें लड़े जो करना वो करें पूरब के जगे पच्छी मुख सकता है लेकिन ब्याइपी पार्टी बच्छा में चुनाव लड़ेगा इसमें कोई एक परसेंट पिटवट नहीं होगा हाँ जिस साथी 2020 में गटवंदन जो था उस गटवंदन के तहद अगर साथी उसमें समर्थन देता है तो उनको स्वागत करेंगे नहीं समर्थन देता तो भी उनको स्वागत करेंगे मैदान में सरकार यहां पर मानी मुखमंत्री निती सुमार जी के नितृत में सरकार चल रही है और मुखमंत्री जी के साथ में मजगूती से हूँ मैं नहीं चाहूँगा कि हमारे किसी कारण बिहार में उतल पुतल हो क्योंकि एक बार बिहार में चुनाव होने का मतलब है कई हजार करो पूरा नहीं होगा तो फिर उसके बारे में फिर सोचा जाएगा हमें लगता है कि मुखमंत्री जी इस रास्ते पे काम कर रहे हैं हम भी अपने विभाग में काम कर रहे हैं और उस विभाग पे काम कर रहे हैं अगर जब तक काम करने का मुका मिलते रहेगा अंदाजा मिलेगा कि हम लोग अपने विभाग से लाको युबा को रोजगार दे पाते हैं तो अच्छा होगा जब जिस रोजगार नहीं दे पाते ह ही दिया जा रहा हमारी सरकार में उस वो फोचा जाएगा कि इस यूबा के लिए क्या करना है नहीं दुभर सब्सक्राइं का नए देखें हम तो अकेला चलने वाला बिए अने सोफस, हकुँति का य currently संघर्स करने वाले लोग हैं हम तो समानने विचारदारा यों कि दो कभी दोस्त बनते हैं कभी दुस्मन बनते हैं कल तक BJP का हम दोस्त हैं कल उन्होंने हमको बहार भी का दिक रहा है और वह अगर इस बात से अगर डरा रहा है कोई पार्टी विधायक के उपर नहीं चलता है जनता और कर्च करता के दम पर चलता है उनके सपोर्टर पर चलता है तो विधायक तो हम दम पर मजगूत होगे तब बना हम संगर्ज करने के टाइम में हमारे पास कोई विधायक नहीं था तो संगर्ज करने के टाइम में फिर नहीं रहेगा तो क्या फ़र्गृता है फिर 2004 बदाइक बनाया है निसवाज ने दोजार पचीस में चालिस में बनाएंगे हो सकता तो एक 131 बना सकता है और अपने आने वाले समय में हमारी संगर्स जारी रहेगा और संगर्स करते रहेंगे और 24 लोग बिदान सब परिशत का शीटा उस पर चुनाब मजबूती से लएगे पति पारास को एक चीट दिया गया आपको इग्नोर किया गया माजी जी को इग्नोर किया गया ने तो हम भी सरकार के साथ हैं ठीक है तो वो उनको जो वो निरने तो नहीं को लेना है और वो जो निरने लेंगे आभी बाबा को उनका हम निरने का जागत करते हैं वो जो निरने ले रहे हैं लेकिन हम तो अपना निरने लिए हैं कि बतासा एक ही चाहिए तो चाहिए इसके लिए मंदी तूटे घर तूटे मुझे उसका परवा नहीं है मैं लड़ूंगा मेरा जो अधिकार है अगर एक सुई बराबर भी अगर नोक बराबर भी मेरा अधिकार बनता है तो मैं उसके लिए हमेशा जंग करने के लिए तैयार रहूँगा परिवार के ही लोग लड़ेंगे चुनाब इसमें भी कोई किन्तू परंतू नहीं है उतारती है तो क्या समर्थन वापस लेंगे आप वहां पर मजगूती से परिवार के लोग चुनाब लड़ेंगे नाम क्या होगा वह समय पर हम चाहते हैं कि मानी मुक्रमंत्री जी उसका नाम का गोचना करे और समय आने पर अचार संगिता लगने पर वहां पर गोचना लड़ेंगे नहीं वने से लड़ेंगे लेकिन भी पॉक पर्टी हर हालो पर लड़ेंगा और मजगूतिंगे यहां फंटने अब गरीब का बेटा है मचवारा का बेटा है तो अभी खंजरे भोक रहा है उनका बवस चलेगा तो हत्या भी कर देगा और मुझे उसका भी परवाँ नहीं है हम लराए लरने वाले लोग है लरेंगे उनका सांसत ने कहा न कि मिट्टी में मिला देंगे तो हमने तो कहा कि कर दिए लड़ने वाला हूं आप हमको मिट्टी में मिला दिजे मुझे कबूल है लेकिन आपका योगी आमोदी जया नहीं बोलेंगे जया तब बोलेंगे जिस रोज आप आरच्छन लागू कर दिजेगा और आरच्छन लागू नहीं होगा तो समय परेगा तो कहेंगे जाओ देश का परधान मंत्री हो या कोई राज का मुख मंत्री हो अगर हमारा काम नहीं करेगा तो हमारा समाज और हम उनको मुर्दाबात बोलने के लिए भी सोतंत रहा हैं